नमस्कार दोस्तों नमस्कार दोस्तों, मैं आपको आज आधुनिक भारत का इतिहास का सार संग्रह लेकर उपस्थित हुआ हूँ। मैं आपको एकदम संक्षेप में पीसीएस प्री के लिए अचूक ब्रह्मास्त्र और जितना भी पढ़ाऊँगा या जितना भी मैं टॉपिक कवर करूँगा वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेंगे। आप देखेंगे कि वो किसी न किसी क्वेश्चन में, किसी न किसी पेपर में कभी न कभी आए हुए हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट। आप एक बार उन क्वेश्चनों को देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि ये इम्पोर्टेंट है या नहीं। और दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं आधुनिक भारत का इतिहास। इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे यूरोपीय कंपनियों का आगमन। इसमें क्या है, जैसे क्वेश्चन ही हमें इसमें देखने हैं तो पहला क्वेश्चन है इसमें, व्यापार हेतु समुद्री मार्ग से भारत आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? व्यापार हेतु समुद्री मार्ग से, ध्यान दीजिएगा, समुद्री मार्ग से, समुद्री देखिए समुद्री मार्ग से आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? आंसर है पुर्तगाली। कौन थे? पुर्तगाली। नेक्स्ट, यूरोप से भारत आने वाले, यूरोप से भारत आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई? तो इसका आंसर है वास्को डी गामा। भारत आगमन हुआ था इसका सत्रह मई सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। उसके बाद ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है, कालीकट बंदरगाह के तट पर किसने वास्को डी गामा का स्वागत किया था? किसने किया था? सभी लोग जानते हैं, जमोरिन ने, जो वहाँ का स्थानीय शासक था, उसने कालीकट बंदरगाह के तट पर वास्को डी गामा का स्वागत किया। उसके बाद क्वेश्चन है, पुर्तगालियों ने पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम अपनी व्यापारिक कोठी या जो फैक्ट्री होती है कहाँ स्थापित की?
उसका सही आंसर है कोचीन। कोचीन जिसे कोच्चि भी कहते हैं अब, कोचीन। उसके बाद कोई क्वेश्चन है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन नियुक्त हुआ था? तो उसका नाम था फ्रांसिस्को दी अल्मीडा, 1505 ईस्वी में। एक क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट है, हिंद महासागर में व्यापार को नियंत्रित करने के लिए शांत या नीले जल की नीति, जिसे ब्लू वाटर पॉलिसी, किसने लागू की थी? इसे ब्लू वाटर पॉलिसी के भी नाम से जाना जाता है, बस इंग्लिश का वर्जन है भाई जल की नीति। तो यहाँ पर पुर्तगालियों का शासन था, सब वहाँ से कोई भी नाव हो जाता था तो उसके उसका हफ्ता वसूलते थे या उसका चार्ज लेते थे। तो उस वो कौन था? फ्रांसिस्को दी अल्मीडा। अब हम यहाँ आपको ये बताना चाहते हैं कि भारत में तंबाकू की कृषि एवं प्रिंटिंग प्रेस को प्रारंभ करने का श्रेय भी इन्हीं पुर्तगालियों को दिया जाता है। और जो प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना हुई थी वो 1556 ईस्वी में गोवा में की गई थी। यहाँ पर ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है, मैं आपको बता दूं, विभिन्न विभिन्न देशों के खोजकर्ता, विभिन्न देशों के खोजकर्ता, विभिन्न देशों के खोजकर्ता। अब जैसे Vasco da Gama, Vasco da Gama को तो सभी लोग जानते हैं, इन्होंने भारत की खोज की थी। कब की थी सभी को पता है, वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी। कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। कैप्टन जेम्स कुक ने ऑस्ट्रेलिया की खोज की थी। एक तस्मान है, तस्मानिया की खोज की थी एवं न्यूजीलैंड की। ये बार्थोलोम्यू डियाज, बार्थोलोम्यू डियाज जो है केप ऑफ गुड होप, इसकी खोज की थी। उसके बाद भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता था या किसे माना जाता है? उसको कहते हैं अल्बुकर्क। कौन है? अल्बुकर्क, अल्बुकर्क। फिर किस वायसराय के काल में, किस वायसराय के काल में गोवा को पुर्तगाली का औपचारिक मुख्यालय बनाया गया?
पुर्तगाली का औपचारिक मुख्यालय बनाया गया, वो का नीनो डी कुन्हा। कौन है? नीनो डी कुन्हा, ये है नीनो डी कुन्हा। पुर्तगालियों ने हिंद महासागर क्षेत्र में व्यापार पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए एक कर लेते थे, उसको ना उसको कहते थे कार्टर्स आर्मेडा काफिला पद्धति, जिसे कार्टर्स अमरीडा कारवां सिस्टम, कारवान सिस्टम। पुर्तगाली पुर्तगालियों के पश्चात भारत में व्यापार करने का करने आए डच कहाँ के निवासी थे? ये सभी लोग जानते थे हॉलैंड, जिसे वर्तमान में क्या नाम दिया जाता है? नीदरलैंड। ये भी बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई भारत में विदेशी कंपनियों का आगमन कैसे हुआ था, पहले कौन आया था, पहले उसके बाद कौन आया था, उसके बाद कौन आता है। अक्सर ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है और बच्चे उसको गलत भी कर देते हैं, लेकिन अब इतनी बार ये रिपीट हो गया कि अब इससे पहले आया था पुर्तगाली। कौन आए थे पहले? पुर्तगाली। उसके बाद आए थे डच। क्रम याद कर लीजिएगा, पुर्तगाली, डच। फिर आया था ब्रिटिश, ब्रिटिश लोग आए थे। फिर आए थे कौन? डेनिश, डेनिश, फिर फ्रांसीसी एंड देन स्वीडिश। ठीक है, पुर्तगाली पहले आए थे और सबसे बाद में गए थे। ठीक है, पुर्तगाली जो है कब चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे, उन्नीस सौ इकसठ में सबसे अंत में गए हैं। अब यहाँ पे देखिए, आप देख लीजिए कि कंपनियों का कौन सी कंपनी है, किस देश ने वो स्थापित किया था, स्थापना दिवस यानी स्थाप जो स्टेबलाइज जो स्थापना दिन है वो ईयर और भारत में प्रथम फैक्ट्री। यहाँ देखिए लिखा है पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी इस्तादो दी इंडिया, देश कौन था? पुर्तगाल, स्थापना चौदह सौ अट्ठानवे में, भारत में प्रथम फैक्ट्री कोचीन। अंग्रेजी East India Company, the governor and company of merchant of London trading into the into the East Indies, Britain, सोलह सौ ईस्वी में का सूरत। फिर एक कंपनी थी United East India Company of Netherlands, देश हॉलैंड, स्थापना सोलह सौ दो ईस्वी में, मसूलीपट्टनम। फिर Danish East India Company Denmark सोलह सौ सोलह।
ट्रैंकोबार जिसे त्रावणकोर कहते हैं। फिर फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसे द इंडियस ओरिएंटेशन भी कहते हैं, फ्रांस सोलह सौ चौंसठ ईस्वी और सूरत में। ठीक, ये आज के लिए इतना ही वीडियो। अग आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। कल मैं एक और इसी तरह वीडियो अपलोड करूंगा इसके जस्ट आगे। धन्यवाद।